सेल्समैन और कंसल्टेंट में केवल यही अंतर होता है कि सेल्समैन हमेशा भारतवर्ष में हर व्यक्ति रायचंद है, उसको लगता है कि प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन, प्राइसिंग, इस पर डिटेल बात करूं, लेकिन नहीं, ग्राहक को अपना फैन बनाएं और वो तभी संभव है जब आप।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। अपने बिजनेस में अपार सफलता हासिल करने के लिए ना सबसे पहले हमने lead generation पर काम किया और lead generation करने के बाद सबसे महत्वपूर्ण कदम जो बनता है ना वो होता है क्लाइंट का follow-up kaise kare. चाहे आप फ्रेंचाइजी बनाएं, डीलर बनाएं, डिस्ट्रीब्यूटर बनाएं, रिटेल करें, बी टू बी करें, हर जगह आपको लीड्स को फॉलो करना ज़रूरी है। और अगर लीड का follow-up सही तरीके से हो जाए ना तो आपका रेशियो ऑफ कन्वर्जन कई गुना बढ़ जाता है। आज मैं इसी विषय पर बात करने वाला हूं कि किस तरह से अपने क्लाइंट्स को बेहतर तरीके से फॉलो करें ताकि लीड का कन्वर्जन बहुत बेस्ट हो, और लीड का कन्वर्जन बेस्ट होगा तो कम कॉस्ट में आप ज़्यादा क्लाइंट से डील कर पाएंगे और अपने बिजनेस में अपार सफलता हासिल करेंगे। क्योंकि किसी भी बिजनेस की जो बैकबोन है ना वो सेल्स है। सेल होगी तो रिवेन्यू जनरेट होगा, रिवेन्यू जनरेट होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा आप तरक्की करेंगे। आज हम बात करेंगे art of follow up की क्या ऐसा करें कि आप सही तरीके से अपने क्लाइंट को फॉलो करें। सबसे पहले understand the need of your client, अपने ग्राहक की जरूरत को समझें। प्रॉब्लम क्या है, कई बार सेल्समैन या बिजनेस ओनर या वो व्यक्ति जो क्लाइंट के साथ डील कर रहा है ना, वो ग्राहक की जरूरत को समझने के लिए तैयार नहीं होता, अपनी कहानी बताने के लिए हमेशा तैयार होता है। उसको लगता है कि प्रोडक्ट की जानकारी, प्रोडक्ट के फीचर, प्रोडक्ट से संबंधित इंफॉर्मेशन, प्राइसिंग, इस पर डिटेल बात करूं, लेकिन नहीं, अगर ग्राहक को सही तरीके से फॉलो करना है तो सबसे पहले उसकी ज़रूरत को समझें, एक्टिव लिसनर बने। आपका ग्राहक किस तरह का प्रोडक्ट चाहता है, उसमें क्या फीचर चाहता है या उसकी प्रॉब्लम क्या है और आपके पास उसकी प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन है, वो तभी आपको पता लग पाएगा जब आप एक्टिव लिसनर बनेंगे। और एक्टिव लिसनर का मतलब क्या है, जब ग्राहक आपको अपनी ज़रूरत बता रहा हो, समझा रहा हो, तो उसकी बात को ध्यान से सुने, ध्यान से समझें, हमिंग करें कि हाँ अच्छा, ओके, ठीक है, जी सर, हाँ जी सर, मैं समझ पा रहा हूँ, जी ओके। इस तरह के जब वर्ड्स का आप इस्तेमाल करते हैं ना तो ग्राहक को भी अपनी जरूरत बताने में बड़ा इंटरेस्ट पैदा होता है। उसके बाद आस्क ओपन एंडेड क्वेश्चंस, ऐसे सवाल करें जिससे ग्राहक को यह लगे कि वो जवाब ना में या हाँ में नहीं देगा, एक्सप्लेन करेगा कि सर ये जो प्रोडक्ट आप लेना चाहते हैं इसमें आपको क्या फीचर्स चाहिए। इसको हाँ या ना में नहीं कह सकते ना, तो ओपन एंडेड क्वेश्चंस जरूर पूछें। Identify pain point of your client, आप ये जरूर आइडेंटिफाई करें कि जो ग्राहक आपका प्रोडक्ट या सर्विस लेना चाहता है ना, वो उसको क्यों लेना चाहता है, क्या समस्या उसकी लाइफ में है या क्या पेन पॉइंट उसके हैं जिसकी वजह से वो आपका प्रोडक्ट खरीदने के लिए इंटरेस्ट शो करता है। और जब हम ग्राहक से ही बात करते हैं ना, किसी के दुख को, दर्द को अगर आप जान लें और समझ लें तो वैसे ही आपका फ़ैन हो जाता है। इसीलिए ज़रूरी है ग्राहक को अपना फ़ैन बनाएं और वो तभी संभव है जब आप उसके पेन पॉइंट को अच्छी तरीके से समझें।
क्लैरिफाई एक्सपेक्टेशन, उससे ये जरूर जान ले कि उसकी चाहत क्या है, वो क्या चाहता है आपसे, क्योंकि एक्सपेक्टेशन अगर आप फुलफिल करेंगे तभी वो व्यक्ति आपसे प्रोडक्ट खरीदने के लिए तैयार होगा। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है, suggest best solution as consultant. ध्यान रखिएगा, सेल्समैन और कंसल्टेंट में केवल यही अंतर होता है कि सेल्समैन हमेशा अपने प्रोडक्ट को बेचने का प्रयास करता है, जबकि कंसल्टेंट सामने वाले व्यक्ति के ज़रूरत को समझता है और उसे कंसल्ट करता है कि उसके ज़रूरत के हिसाब से या समस्या के हिसाब से या उसकी नीड के हिसाब से कौन सा प्रोडक्ट बेस्ट है। तो अंडरस्टैंड रिक्वायरमेंट्स, सबसे पहले ये समझ लें कि आपके ग्राहक की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। सही तरीके से रिक्वायरमेंट समझेंगे तो आप सही तरीके से प्रोडक्ट भी सजेस्ट कर पाएंगे। इसीलिए ज़रूरत को अच्छे से समझें, और जब आप ज़रूरत को अच्छे से समझ जाएं तो एक्सप्लेन बेनिफिट्स, जो प्रोडक्ट आप उसको देने वाले हैं उससे उसको क्या लाभ होने वाला है। देखो ध्यान से समझिएगा, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके प्रोडक्ट के फीचर क्या हैं, फर्क इस बात से पड़ता है उन फीचर्स से कस्टमर को क्या फायदा होने वाला है, ये ज़रूर एक्सप्लेन करें। ऑफर लॉन्ग टर्म वैल्यू, आप ऐसा उसको शो करें और ऐसा रिलेशन बॉन्ड करें कि उसको पता लगे कि ये लॉन्ग टर्म वैल्यू है, मतलब लंबे समय तक आपकी कंपनी अपनी सर्विसेज, अपना प्रोडक्ट उससे संबंधित सहायता करने के लिए तैयार है। क्योंकि आफ्टर सेल सर्विस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए और रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल के जरिए अपने ही क्लाइंट से नए रेफरल जनरेट करने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके संतुष्ट ग्राहक आपको रेफरेंसेस दें, वो केवल तभी संभव है जब आपकी आफ्टर सेल सर्विस बहुत बेहतर होगी। इसीलिए अपने ग्राहक से लॉन्ग टर्म रिलेशन डेवलप करें, क्योंकि एक ग्राहक को एक्वायर करने के लिए आपने बहुत अधिक marketing की है। अगर एक बार सेल करने के बाद आपने उसको छोड़ दिया तो नए ग्राहक के लिए दोबारा marketing करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपका एक सेटिस्फाइड क्लाइंट है और वो आपको रेफरेंसेस दे रहा है तो वहां पर आपकी कॉस्ट ऑफ रेफरेंस जीरो हो जाती है और सामने वाले व्यक्ति की क्रेडिबिलिटी जुड़ने के बाद डील की मैच्योरिटी कई गुना ज़्यादा होती है और कॉस्ट ऑफ कस्टमर एक्विजिशन भी कम होती है। इसीलिए ज़रूरत है सही तरीके से लॉन्ग टर्म रिलेशन डेवलप करने की। Follow up until the deal close, जब तक फॉलो करते रहें जब तक आपकी डील क्लोज ना हो जाए। उसके लिए करना क्या है, पर्सनलाइज कम्युनिकेशन करें। उस ग्राहक को यह महसूस हो कि कंपनी के बिहाफ पर नहीं, मेरी ज़रूरत को समझने के लिए मुझे कॉल कर रहा है। जब आपका पर्सनल टच, आपकी पर्सनल बॉन्डिंग आपके क्लाइंट के साथ बेहतर होगी तो वो बेहतर तरीके से आपको रिस्पॉन्ड करेगा। रिकैप प्रीवियस कन्वर्सेशन, आपकी जो पिछली बातचीत हुई है उसमें जो भी आपको लगता है पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपके क्लाइंट ने दिया है उसको जरूर रिकैप करें, उसके ऊपर बात करें कि हाँ सर आपने ऐसा कहा था, मैंने कहा था कि ठीक है हो जाएगा, सर आपकी ज़रूरत थी इसको मैंने समझ लिया था, अब आगे बताएं नेक्स्ट। उसके बाद सीक फीडबैक, अपने कस्टमर का फीडबैक जरूर लें। किसी केस में अगर आपको लगता है कि ग्राहक डील करने के लिए तैयार नहीं है तो उससे ज़रूर जानने का प्रयास करें कि उसकी ज़रूरत क्या है, उसका फीडबैक क्या है, क्यों वो मेरे प्रोडक्ट या सर्विस को पसंद नहीं कर रहा, क्या मुझसे ऐसी गलती हो गई या क्या चीज़ में मुझे सुधार करना चाहिए। जब आप फीडबैक लेते हैं तो हर व्यक्ति किसी ना किसी को राय देना पसंद करता है। कहते हैं ना कि भारतवर्ष में हर व्यक्ति रायचंद है, तो वो रायचंद व्यक्ति से राय लेंगे तो उसको सेटिस्फैक्शन होगा और सेटिस्फैक्शन होगा तो वो आपसे डील करने की पॉसिबिलिटी को बढ़ा देगा। उसके बाद provide value addition and information.
प्रोवाइड वैल्यू एडेड, अच्छा उसके बाद प्रोवाइड वैल्यू, उसके बाद प्रोवाइड वैल्यू एडेड इंफॉर्मेशन, उसके बाद प्रोवाइड वैल्यू एडेड इंफॉर्मेशन। आपके पास जो इंफॉर्मेशन थी ना, जो आपने उसको ऑलरेडी दी थी, उसमें वैल्यू एडिशन आप क्या कर सकते हैं, क्या एक्स्ट्रा बेनिफिट दे सकते हैं, क्या एक्स्ट्रा फायदा दे सकते हैं, क्या अतिरिक्त लाभ उसको व्यक्ति को आपके साथ डील करने पर होने वाला है जो आपके कॉम्पिटिटर से डील करने पर नहीं होगा। जब ये बातें आप करेंगे तो आसानी से आपका कस्टमर आपसे डील करने के लिए तैयार होगा। और उसके बावजूद भी तैयार ना हो तो दोबारा से पहले स्टेप से फॉलो करना शुरू करें, क्योंकि ध्यान रखिएगा एक कंज्यूमर जिसने अपने डिजायर शो की है, कहीं ना कहीं वो डिजायर कोई दूसरा व्यक्ति फुलफिल करेगा, इसीलिए आप क्यों नहीं, आपकी कंपनी क्यों नहीं। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, लाइफ में सीखने की ना बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आती हैं। जितना ज़्यादा सीखने पर आप प्रयास करेंगे उतना ज़्यादा लाइफ में आगे ग्रो करेंगे। आप लोगों के लिए मैंने अपने बिजनेस एक्सपीरियंस के आधार पर डेवलप किया एक course, that is R O P E ROPE, result oriented programme for entrepreneur. ये जो प्रोग्राम है ना, ये मेरी लाइफ की सक्सेस स्टोरी के आधार पर मैंने डेवलप किया है कि क्या प्रॉब्लम है, उनका क्या सॉल्यूशन है, कैसे ग्रोथ करनी है, कैसे सेल्स करनी है, कैसे marketing करनी है, कैसे एक्सपेंशन करना है, कैसे टीम मैनेजमेंट करना है, बिजनेस का ए टू जेड। कहते हैं ना कि इन शॉर्ट टर्म आपको एमबीए की क्वालिफिकेशन के इक्विवेलेंट आपको कंटेंट मिलने वाला है। अगला ट्रेनिंग प्रोग्राम कब, कहां, किस शहर में है, उसकी जानकारी के लिए बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर अभी कॉल करें और अपनी सीट को रिजर्व करें, ताकि आप भी कंपटीशन के इस दौर में अपने आप को अपडेट करके अपने मनचाही अपार सफलता हासिल कर सकें। इसके अलावा आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है ना, तो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब देने का प्रयास करेंगे या आने वाली वीडियोस में उन पॉइंट्स को जरूर कंसीडर करेंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।